हलो स्टुडेंट साइम जितेंद कुमा शर्मा यह मैं स्टीचर तोड़ी विल कंट्यूनी विताओ चैप्टर नूमर 17 अव क्लास 3 दचेप्टर नम एज लैट्स कालेक्ट डाट दॉस्टुडेंट वी अल्राइडी कंप्लीटेड आवर थी पार्ट इन प्रिविएस क्लासे देवीविल लान अब दाटा हैंलिंग और डाटा क्लेक्शन होता क्या है हम क्यों करते हैं इसके प्रॉफिट किया हैं हम इसका यूज करके कौन कौन से अक्टिविटीज कर सकते हैं इन सबका जो हमने रह चारे इन आवर प्रिविएस पार्ट को साथ हम ने देखा था कि देखा था ना हमने जब हम गए थे एक का यूज किया रहा है किसी नंबर को फाइंड करने के लिए इन शॉट हम कह सकता है टैली मार्ट वो सेंबल सेंड साइन्स है जिनके थूरू हम नंबर्स किया यह किसी भी तिंग का टोटल अमांट कर लेते हैं जो हमें सिक्वेंसली फा करेंगे एक्सराइज 7.2 17.1 तो हम सॉल्व करेंगे साथ इसाथ हम देखेंगे पिक्तोग्राफ होता गया है अब यह पिक्तोग्राफ क्या है तो देखिए जैसे कि हमने पार्ट टू में वहां हमने जोग विजिट किया टाइप सोफ आनिमल्स हमने देखे टाइप सफ ट्र को यूज किया और फाइनल नमबर फाइन कर लिया यह सब तो बड़ा इजी था बट क्या हो कि जब टैली मांक का हम यूज कर रहे हैं बट जो नमबर ओफ तिंक्स है वो लार्जर हो यानि कि उसका अमाउंट इतना बिगो कि इतने सारे टैली मांक हम नहीं लगा सकें कैसे अब टैली मांक हमें कितना लगाना होगा भई हंडेड क्या यह पॉसिबल है नहीं कितना टाइम लगेगा एफट अनरजी सब्वेस्टेज होंगी दैन हम हंडेड का मांक करेंगे सो इसके लिए हमें नीडेड हुआ पिक्टोग्राफ का अब यह पिक्टोग्राफ क्रेट क इसके हम कौन-kौन से सैंबल हम यूज कर सकते हैं इसकी कुछ बैंडेशन है कि नहीं है इसके यूज़े हम कहा कहा देख सकते हैं इन सब के बारे में हम हमारे पाट फो प्रमें स्टैडी करेंगे चले स्टार्ट करते हैं with exercise or activity सो देखिए यहां पर collecting information from pictograph तो आ गया हमारा topic pictograph अब ये pictograph है क्या तो देखिए यहाँ पे एक नजर डाली ये chart is drawn with number of lamps that were lighted in the houses of Raoul's friends तो Raoul's के जितने friends हैं उनके घरों में क्या हुआ lamps को lighted किया गया अब वो friends का numbers अलग अलगे ठीक है अब ये भी बात clear है न कि जो lamp lighted किये गयोंगे उनके numbers भी अलग अलग होगे amount भी अलग होगा ना किसी ने 5 कियोंगे किसी ने 10 किसी ने many more सो हमने यह यह देखा कि यहाँ पे जो हमारी table का creation होगा वो कुछ का ऐसा होगा देखो पहले इस table पे हम फोकस करते है name of friend सो यहाँ पे हम देख पा रहे है सौरव, Mayank, Akash, Neha and Surbhi so these are the names of the friend of Raul's होकिन then इसके अपोजित हम देख पा रहे है number of lamps like 40, 60, 70 and some of blanks so यहाँ हम यहाँ कह सकते है क्या हम यहाँ tally mark का use खार सकते है to show these numbers not possible भाही हमने क्या कहा हमने का सौरव ने 40 lamps को light area so हमें tally mark कितना बनाना होगा चाहिए हम कोई भी सेंबल यूज कर रहे है tally mark में हमने right tick mark यूज किया so हमें 40 बनाने होगे चलो यह बनाया फिर उसके बाद में आकास ने 60 किया फिर हम 60 बनाएंगे so कितना time, energy और effort हमारा so इस problem से बचने के लिए हमने क्या किया हमने innovation किया या हमने find कर लिया pictograph का अब यह pictograph क्या है इसे समझते हैं तो देखिए for example यह क्या था वो तिंग जो यहां पर यूज किये गई यानिकि फ्रेंट ने लाइटिट किया है लैंप को ओके वन लैंप का सेंबल है लैंप का इमेज हमने find कर लिया अब हम यह कह रहे हैं आगर यह सेंबल हमें शो रहा है इसका मतलब होगा 10 लैंप कितना लैंप होगा 10 तो जो हमारी इसे हम कहते हैं कि हमने कौनसा graph यूज किया हमने data handling में कौन सा method किया हमने यूज किया pictograph तो यहां पर हम हम क्या करेंगे easily कहेंगे 10 लैंप का जो amount अम्हें इंडिकेशन देना है टेबल में उसकी जगे कर देंगे only a image of lamp करता है इनको कह सकते हैं हम इंडिकेशन है हमारे पास में कहा है कि वह जहाना आप उसको कितना मानेंगे आप मानेंगे वह सकते हैं। पिक्तोग्राफ का innovation क्यों है कि हमें नीड क्यों हो हुई हए। इसलिए हुई कि हमें बचाना हमारा सम आधा से होते हैं जिनका collection तो हम कर सकते हैं उनको हम method में use करना नहीं up-drank यσिर रिइंजर करना काफी मुश्कील होता है वो नबर भी होता है उनको शॉट करने के लिए is short हम एंको short करने के लिए हमने यूज पिक्तोग्राफ मैठट का इस मेथ हम आख में हम use करते हैं SHP oder का brush for Warm现在 a human time left मितलब होगा टैन टाइम लैप्स का यूजेज है सो देखिए डैम और फ्रेंट फस्ता सौरव सौरव ने हम यहां टेबल में देख पा रहे हैं इंडिकेशन में देखिए टेबल में कितना यूज किया उसने सबसे पहले इंडिकेट हमें नंबर दिया गया है जो हम कह सकते हैं जो इंडेक्स हमें दिया गया है उसमें क्या मैसेज है यह मैसेज है का मुझा आप मानेगे उसे 10 Lamps इस दापिक्टोग्राम तो यहां हम देख पा रहे है सौरव का अमांट था LOCKE कितना 40 सो 40 अनि उनलिवलम्स बिकॉस वनलम्स मेंगव थैण टू लैम्प मिन्स 20 अमाउंट घ्रिया मीन्स 30 So, here we use 4 lamps that indicate as 40, clear, चलिये, मैंग की बात करते हैं, 10, 20, 30, 40, 50, total amount is as 50, so we can fill up the table also, चलिये, next है हमारा, अकाश, 10, 20, 30, 40, 50, 60, so we can easily write there total amount as 60 lamps, okay, so यहां हम चेक कर सकते हैं, that is a 60, okay, स्नेहा, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, so total amount is as 80, so you can write there easily amount 80, okay, at last, the last name of friend is सूर्भी, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, so you can check there the amount of lamps that were loitered in the सूर्भी's house that is 70, clear, So dear students, I hope आपने यह understand कर लिया, pictograph होता क्या है, in short हम कह सकते हैं, samples का arrangement है, but वो samples होंगे, उनका many times use किया जाएगा, in short we can see, यहां पर हम देख पाएंगे, multiply वाली situation, कितना time, how many times we can use the sample, according to number, यह चीज़ हम यहां देख पाएंगे, साथ ही साथ हम यह देखते हैं, कि pictograph का use किया गया time, energy और हमारे effort को सेव करने के लिए, तो चलिए next activity देखते हैं, यहां पर हम देख पा रहें, biggest balloon selling shop in the city was having number of balloons with following colors, so following colors के उसके पास में balloons हैं, बड़ा shop है, so हम easily find कर पा रहे हैं, easily think कर पा रहे हैं, कि उसके पास में number of balloons भी काफी होंगे, larger amount होगा, तो चलिए उसका table पे हमें focus लेते हैं, here is the table, you can see, columns, color, okay, and after color, we can see there, one balloon, indication, one balloon means 20 number of balloons, then after number of balloons, we should find, okay, so यहां हम यह समझ पा रहें, जो shop का हम देख पा रहें, area है, काफी बेग है, so वहां पर amount of things भी ज्यादा होगा, so हमारा जो table यहां create किया गया, उसमें हमने यूज किया हमारा pictograph, pictograph का हमारा symbol क्या कह रहा है, वही आपको one balloon का symbol लेना है, उसको आप equal रखेंगे 20 balloons के numbers के, so देखे, सबसे पहले हम colors को देखेंगे, symbols को count करेंगे, and file and numbers of balloon को यहां write down करेंगे, तो चले start करते हैं with the color red, so you can check, 1, 2, 3, 4, 5 symbols, so we can say, the total amount of red balloon in the shop is 5, no, because 5 तो symbol है, अब हमें symbol का pictograph देखना है, pictograph क्या कह रहा है, pictograph easily says, कि if you have one symbol, then you find as the value of 20 balloons, so यहां पर हमारे पास में 5 symbols है, so in short we can say 5 times 20, so total amount goes as 100, you can count like that, 20, 40, 60, 80, 100, so we write there 100, so red balloons का amount कितना है, 100, so यहां आप देख पा रहा है, अगर हम यहां telemark का use करते, so हमें क्या करना पड़ता, 100 telemarks को put out करना पड़ता, उन्हें write down करना पड़ता, उन्हें draw करना पड़ता, then हम उन्हें count करते, फिर हम find करते हैं हमारा amount 100, so time, effort, energy हमारी काफी वेस्टेज होने वाली थी, so इन सब से भचने के लिए, to save our time, energy, effort, हमने use किया है, pictograph का, so अब next के और move करते हैं, green color वाले, so 1, 2, 3, 4, 5, we can count, 20, 40, 60, 60, 80, 100, so 100 also, okay, next, blue color, 1, 2, 3, 3 time we use the symbol of balloon in there, so we can easily say, blue have as the capacity or total amount of 60, next is our yellow color, so 20, 40, 60, 80, so we can easily write there, 80 as amount, and the next is our pink color, so 20, 40, 60, 80, 100, so right there, 100 is the amount of pink color balloon in the shop, and the last of the color is our white color, so 3 time you can see the repetition of the balloon symbol, so easily we can say, we should multiply 20 amount as 3, so our amount goes as, the final amount will be 60, so number of balloon of white color in the shop, will be, is a method through which we can, hopefully we can arrange the data in a short form, or multiplication form, here we can see one balloon symbol, we can see 20 times create, in short, we have time effort, 20 times save, so pictograph table, say, it's used to be used, it's used to be used, it's used to be used, so next activity is, write the number of chocolates, with the children, so dear students, in the data, you can find the, information, information, first of all, number of chocolates, you can see the number of chocolates, is there, and another is name of children, so, we can explain this information, से जो हम information निकाल रहे हैं by the observation वो यह है कि सबसे पहले हमें हमारे पास में जो two amounts है यहां पर यह हम कह सकते हैं टेबल का creation करने के लिए हमारे पास में two things हो जुकिए first number of chocolates another is children so हम कह पा रहे हैं कि name होंगे हमारे पास में data में और chocolates का amount होगा सो देखिए इसका हम table create करते हैं with the pictograph so students names you can check here another column you can see the indication or index of the pictograph वो क्या कह रहा है वो कह रहा है अगर one chocolate का sample है so you consider as five chocolates you have okay one sample equal means five time so यहां पर हमारा pictograph के लिए होता है and at last हमें find करना होगा the number it means total amount of students or chocolates so यहां हम देख पा रहे हैं frame students name so देखिए one two three four five can I write the five no because यह तो repetition time है कितना है five time है अब हम चलेंगे हमारे index के पास में the pictograph says if you have one time sample then you find as five chocolates we have five time here so we can easily say five multiply by the five so our answer goes as 25 we keep candidates so we write there 25 you are six seven time the sample of chocolate so easily we can say he have five multiplied by the seven as amount of chocolate so they key five ten fifteen twenty twenty five thirty and thirty five so final amount goes as thirty five and the last student name is a squishy so who she have one two three time of the repetition of sample chocolate so easily we can say if we she have one time then we can call as five chocolate if she have two time then we call he she has ten chocolate but here she has three time of the sample then so we can easily call she has fifteen chocolates in her hand so dear students here we can arrange the data in short form in short we can arrange the data in short form bigger amount if we arrange the information to find so we can use pictograph through the pictograph number of amounts is to sample arrange and to sample to multiply and we can multiply and remove the data so this is easy पाइँ हाँ हिसे रहा हमना यहां पर यहां पर जिले मांवना होते हैं हम कितना टाम double करते लास्त ठीकिन करूंग हैंट्रंड 1 फिक्तिटोग्रैट। रहद होता क्या अगर हम तुम्हारा चैप्टर है उसमें हमने टैली मार्क को क्लिया कर लिया हमने पिक्टोग्राफ को क्लिया कर लिया हम यह देख पा रहे हैं कैसे हम डेटा को टेबल में आरेंज करते हैं कैसे हम थ्रूदा अब्जर्विशन डेटा फाइंड करते हैं उसको हैंडल करते हैं एंड इ